Hello everyone welcome to my engineering IQ channel आज हम स्टेडी करेंगे paint failure because paint formulation and techniques of paint already steady कर चुके हैं once we study our definition of paint failure causes of paint failure आई, respondents olur keeping my video now start paint failure किसी ह law enforcement के उपर किसी surface के उपर हम coating करते है tasting the paint ठीक है जिसमें सब्से पहले हम प्राइमर का यूज़ करते हैं फिर अंडर कोट यूज़ करते हैं फिर टोप कोट का हम यूज़ करते हैं तो पेंट फेलियर पेंट फेलियर का मलब खराब होना पेंट खराब कब होगा तो जो हम वो कोटिंग करते हैं जो फिल्म हम चड़ाते हैं किसी सरफेस के उपर जब अच्छे तरिके से नेचर्ड पाई या वो खराब हो जाए तो उसको हम क्या बोलेंगे पेंट फेलियर ठीक है या फिर हम उसको बोल देते हैं कि जो कोट्स होती है अलग लगत रहेगी उनका सर्फेस के साथ अच्छे से वो पायाच्छे उनकी बॉंड इसरेंथ नहुप पाया यानी पेंट फेलियर is the loss or reduction of paint coating bond strength between coats and substrate ठीक है क्लियर paint failure occurs when a protective coating of paint fails to protect the substrate अब जो कोटिंग करते हैं उसका मेंट काम क्या होता है कि सर्फेस को भही पोटेक्ट करने का काम होता है ठीक है लुक अच्छी देने काम होता है पेंट का और कुछ अलग परपज के लिए वह हम यूज करते हैं जब उन कामों को करने में फेल हो जाए तो यानि कि मारा पेंट क्या हो गया फेल हो गया पेंट फेलियर हो गया दा इनिसिएशन ऑफ पेंट फेलियर इस लो ठीक है कि जो पें पेंट फेलियर हो जाएगा तो इसलिए हम पेंट फेलियर हो जाएंगे ज्यादा हो जाएंगे तो इसलिए हम पेंट फेलियर दूसरा नम क्या होता है पेंट एडएशन लोस एडएशन का मतलब वहीं चिपकना सर्फिस के पर नहीं चिपका रह जाता है तो वह उखड़ने तो इसमें भी वही चीज़े बता रहे हैं देख़ा एक बार पेंट्स और कोटिंग्स और दा प्रिंसिपल मेथड ओफ कोरोजन प्रोटेक्शन फोर ओल स्टील स्ट्रक्शर में इन काम क्या होता है कोरोजन से बचाने का अल्ट्स और पर्टिक्लर्ली में अप्र दा मॉर एडवांस कोटिंग्स और कॉंपलेक्स केमिकल मिक्शर याट इन प्लेश ओन दा सर्फेस वन विच देयार अप्लाइट थीन फिल्म किसकी रूप में आप करे जाते हैं वो थीन फिल्म के रूप में विच मस्ट विद्स्ट तो स्य सके यह की मैं तो होना कि जब वो फिल्म-व दिट्टा रेट जाते है इस ओना कि पाता है मैंने पहले थी जो फिल्म ऐप्लाई करते मों खराब होना स्थाड्ट यृच्टा ग्या बोलते हैं फेलियर पेंट फेलियर इंड धीव दूल इसस द्ल Lanceti रिंकेज संग मतल एपृपिरड्ड या नदर क्या होचे सबसे मेंडर की यहां कॉज ओता है नटीक इनटा को सपथा तुम сам Holy छे किbn प्रिपियर क草तने इनमीय सब्सक्राइख वो यह से प्रिपेर नहीं किया त्रिसरे इन फ्रोपर एपलिकेशन आप धै किए उस अरोव मोनHEist पिए अप्लाई नहीं किया है Sun exposure paint को सभी अगर में exposed कर देते जा रहे टाइम के लिए तो वह पेंट हमारा क्या हो जाता है खडाब हो जाता है इन प्रोप्रियेट डिजाइन जो था हमारा वह इन एप्रोप्रियेट था या नि जिस सर्फेस पहर प्लाई किया वह सर्फेस का defect तुम्हारे है, ठीक है, paint defects, तो paint defects आजाए पपर में तुम्हारा या क्या पूछ लिया जाए paint failure, दोनों में हम एक ही बात लिखेंगे, यही point लिखेंगे, जो आप मैं बताने जा रहा हूं तुम लोगों, देखो पर में आता जाए, इस सेप्टर में से गया तो यह पूछ लिया जाएगा एक एक नंबर में बुचेंगे गोंबर है कोई भी एक यह दो पेंट डिफेक्ट बता दो जो भी होते हैं ठीक है जो अब हम पढ़ेंगे आग गयाएंगे पेंट इफेक्ट के अंदर जो हम पढ़ रहे हैं न दा फॉल अगर एक दो नंबर में आएंगे डेफिनेशन पूछ जाएंगे जैसे डिफाइन एरियेशन या डिफाइन ब्लीडिंग क्या होती है डिफाइन ब्ली स्ट्रिंग तो उसको तुम एक्स्प्लेइन कर देना अगर पांच नंबर में आगे तो उसमें दो पूछ यह तो जाता है तक सबसे पहले हैं ऐसे तो क्या मतलब होता है इंट्रोड़क्शन आफ ए रियरींटू मैटिरेल के अंदर ड्र हम्तेज क्या बफूर्म करना घाएं और अरियरियेशन तो और आरियशन के आफ ए इए इंपेंट डियूरिंग किस टाइंपे बनना उनका इते मतलब हिलाते वक्त गयद शीकिक और एक्लिकेशन अपलीकेशन मतलब जो हम सर्फेस पर एम प्लाई करते हैं उसे उसे बहुट पर इन चीज़ेंगे बनने को हम क्था जोड़ा बोलते हैं तो उसका हम क्या बोलते हैं, पहले ही पड़ चुग है, ठीक है, तो उस टाइम पे, application फे, और creasing or cratering during drying, drying का मतलब क्या होता है, जब कोई surface के उपर हम paint apply कर देते हैं, तो कुछ time के बाद हम उसको, उसमें से क्या होता है, जो हमारा volatile content होता है वो क्या होता है इवैपोरेट होता है तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते है ड्राइंग तो ड्राइंग के टाइम पर क्या होता है सीजिंग और क्रेटरिंग सीजिंग मतलब failure of paint to adhere properly to a surface यानि कि जो हमारा paint है वो फेस के उपर अच्छे से चिपक नहीं जाता है चिपकता नहीं है उसको हम बोलेंगे क्रेशिंग और क्रेटरिंग मतलब forming of a large hole गड़े बनना ठीक है क्रेटर बन जाना तो इस तरह की चीज़े जब हो जाती है तो फोर्मिंग हो जाए या सीजिंग हो जाए या क्रेटरिंग ह तो इस को हम क्या बोलते हैं एरिएशन हड़ तो इसको हम कन्ट्रोल कैसे करेंगे ऐरिएशन के वी कंट्रोल्बाइtó एडिशन उफ प्रोपनरीट्रीओ कर दिफोरबर्मिंग प्रोपर ब्रॉपर डिफोलमर्मर्स टॉतली पढ़े है कहां पर पथझा ग्यक्या पारे में पढ़ा था कि farming को हम remove करने के लिए क्या add करते हैं deep formers add कर देते हैं यह हमने पढ़ा था additives के इनदर in the case of latex paint latex paint a case में और bubble release agents in the case of solvent paint अगर हम solvent paint यूज़ कर रहे हैं तो उसमें क्या add करते हैं कि bubble release agents ठीक है ariated paint will exhibit subnormal density values तो जो ariated प्रोपर्टी क्या होती कि उनकी डेंस्टी होगी वह सब नॉर्मल यानि नॉर्मल से भी कम डेंस्टी होगी तो अगर डेंस्टी हम स्टार्टे में पनाते हैं उस नहीं हमने पता लगा लिया कि इसकी डेंस्टी का मतों हमें पता लगा जाए कि हाँ यह पेंट हमारा करता है बाहर की तरफ तो पेंट की केसमें ब्लीडिंग क्या हो जाएगा कि डिस्कलरेशन कलर का क्या हो जाना डिस्कलरेशन कलर कम हो जाना डिस्कलरेशन कोज्ड बाइग्रेशन ऑफ कंपोनेंट फ्रों दा अंडरलाइंग फिल्म कि अंदर की फिल्म से बाहर जो हमारा पें फाइनल कोड के उपर तो उस इसको हम क्या बोलेंगे bleeding यानि कि बहना और उसकी वज़ाँ से क्या हो जाता है discoloration यानि कि color हमारे क्या हो जाता है जो main color होता उपर के surface का हो क्या हो जाता है कम हो जाता है ठीक है जाए जाए कि इस diagram में दिख रहा है तो यह देखो यह diagram दिख रहा है ना इसका यह वाला diagram तो color क्या हो गया हमारा fade हो गया कम हो गया color discolour हो गया इसको हम के बोलते हैं disc coloration बोल दो या इसको हम बोलते हैं bleeding ठीक है और उसे यह होता किस वज़ाए से है देखो substrates that can cause problem are those कौनसे कौनसे surface पे हो सकता है coated with tar और bitumen based material जिन surface के उपर हमने coating कर रखी है tar की या bitumen की या paint made up of certain red और yellow pigment तो ऐसी pigment जिसके अंदर में कौनसे pigment यूज़ कर रखी है या तो red pigment यूज़ कर रखी है या red pigment यूज़ कर रखी है या yellow pigment यूज़ कर रखी है some wall papers and timber strength that contain dice ठीक है the remedy is to use a specially formulated sealer or an aluminium paint तो इससे बचने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा या तो एक sealer यूज़ करना पड़ेगा जो हम specially बनाते हैं डिजाइन करते हैं इसके लिए या हमें किसका यूज़ करना पड़ेगा एक aluminium paint का किसको को remove करने के लिए bleeding को ताकि bleeding हमारी ना हो paint के अंदर clear अब आजाओ next next defect है तुमारा भी blistering blister का मतलब क्या होता है चाले आना ठीक है blister को हम क्या बोलते है ठीक है जैसे हमारे body के पर भी वी कई बार चाले आ जाते हैं तो उसको क्या बोलते है blisters तो इसी लिए इसका नाम क्या पड़ा है इस defect का नाम blistering देखो यह डाग्राम त जाएंगे देखो डाइगराम में भी दिख रहे हैं तो में तो उसको हम क्या बोलेंगे blistering ठीक है इस मेर उसमें फरक्या होता है देखो blistering क्या होगा blistering isolated convex deformation of paint film in the form of blisters arising from the detachment of one or more of the coats ठीक है जो हमने हमने coats की हैं वो coats क्या हो जाएंगे detach हो जाएंगे एक दूसरे से आपस में और वो चाला की form में उपराएंगे blister's की form में उसको हम क्या बोलेंगे blistering ठीक है इस इस ओफन दा ठीक है डार्क उसके बाद देखो इसमें डार्क कोटिंग्स are more prone to this defect than light coatings तो ज्यादा इसके पर पढ़ेगा डार्क कोटिंग यानि कि जिनका रंग गाड़ा है गाड़ा जो कलर है उसके पर ज्यादा इफेक्ट पढ़ेगा blistering का the only effective remedy अभी इस चीज को दूर कैसे किया ज ठीक है उसके बाद क्या करेंगे careful preparation of the substrate फिर उसके बाद दो आप सर्फेस को क्या करेंगे prepare करेंगे and repainting with correct material उसके बाद उसको दबारा पेंट करेंगे यानि जो पहले हमने कोटिंग की तो कोटिंग को रिमूव करेंगे फिर सर्फेस को अच्छे से प्रिपेर करेंगे दब तो इसके बाद क्या करेंगे दबारा से painting करेंगे और इसमें क्या होता है painting under very hot ambient condition should be avoided की ज्यादा ज्यादा temperature जब ज्यादा आगा तो उस टाइम पर हमें पेंट नहीं करना चीए बहुत ज्यादा temperature की के समय है ठीक है नहीं तो ब्लिस्ट्रिंग होने की समावना हमारी लग रहे है कि surface के ऊपर क्या हो जाना white white तरह है चोक की तरह जैसे board पे चोक का यूज करते हैं तो कैसा हो जाता surface white white हो जाता है तो ऐसे paint के पर तुमने देखा हो कई बार की white white फूंदीज टाइप में कह दो या surface इसका white हो जाता है जैसे इस डाइगराम में दिखा रहे है द सर्फिस के ऊपर हाथ लगा होगे तो तुमारे हाथ के ऊपर चिपक जाता है powder की तरह है तो उसको क्या बोलते हैं चोकिंग इस जनरली रिजल्ट ओफ ग्रेजुल ब्रेक्डावन ऑफ बाइंडर तो यह किसके वज़ेसे होता है जो मारा मेली क्या होता है बाइंडर होता है जो गला होगे केरफुल सेलेक्शन ओफ पिगमेंट टाइप अच्छे सेलेक्ट करेंगे उसका लेवल कितना उमें उसको अच्छे सेलेक्ट करेंगे और यूस ओ ऑफ मोर डूरेबल बाइंडर टाइप रिटार्ट इस प्रोसेस जो बाइंडर होगा वह मैं अच्छा यानि वाइट पेंट करने के लाद जो सर्फीस परकुछ चिपढ़ा तो allen तो सर्फीस को वाइट हो ट इसीलह को पेनिद पॉयन तो लेंगे बिफोर पेंटिंग दोबारा पेंट करने से परेकिंग के नाम से पता लग रहा है कि क्रेक्स बन जाना किसके अंदर पेंट की जो फिल्म होते हुथ उसके अंदर क्रेक्स का बन जाना उसको गया बोलेंगे, क्रेकिंग, देखो, formation of breaks in the paint film that exposed the underlying surface, निचे वाला surface, क्रेक आने के विज़े हमें दिखने लग जाए, ब्रेक आने के विज़े हमें दिखने लग जाए, उसका हम क्या बोलेंगे, क्रेकिंग, this is the most severe class of defects, इसकी किसकी है, ज्यादा severe defect है, यह किसकी comparison में, include checking, crocodiling and embritalment, यह भी सारे defect होते हैं, paint के, checking हो गया, crocodiling हो गया, embritalment हो गया, checking में क्या होता है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा तुमारा paint उख़णा स्टाट होता है, crocodile में थोड़ा और जादा हो जाए, जैसी है, इसमें डाइगरा में दिख रहा है, इस फिनोमेना दो नोट नेसरली इंडिकेट एट एट एनिफिंग वाज और इज रूंग, cracking होने का मतलब यह निए, कि paint के साथ, हमने paint के अंदर, हमने surface पे अपलाई करते हैं, कोई दिक्कत करी है, या बनाने में कोई दिक्कत की है, यह aging के साथ, aging मतलब time जैसे बीता जाता है, paint जितना पुराणा होता जाता है, उससे के साथ, उसके अंदर क्या आने start हो जाते हैं, cracks आने start हो जाते हैं, दूसरा क्या होता है, जैसे मानलो exterior paint है, हम बाहर कर देते हैं, जो गरों में बाहर करते हैं, बिल्डिंग्स पे, जो बाहर के surface पे जो हम करते हैं, बाहर की दिवारों पे, उसमें क्या होता है, जैसे जैसे sun rays उसके अपर पड़ती है, तो उसके अंदर क्या होगा, cracks आने start हो जाते हैं, जाता तर, ठीक है, तो these phenomena to indicate if they are natural consequences of normal aging of the film, ठीक है, यह मैंने बताई, normal aging के साथ भी होता है, the process of breakdown leading to cracking in the paint film is essentially shrinkage to the film, उसके वीज़ा से shrink क्या होगी है, हमारी shrink कोनी start जाती है, most of the cracking noted over a timber substrate is caused by splitting and grain opening of the substrate and non-defective paint, हाँ, ठीक है, तो main चीज़ वह है कि paint हमारे ज़रूरी नहीं कि defective हो, paint defective नहीं होता है, कुसना कुछ surface के अंदर से कुसना कुछ problem आती है, the only effective remedy for cracked paint is total removal and repainting, अगर paint के अंदर से हमारे cracks नहीं लग जाए, cracks हो जाए, cracks हो जाए, paint film तो उसका हमें एक ही solution है कि उसको हमें उतारना पड़ेगा पूरी पूरी फिल्म को और दोबारा उस surface के उपर हमें क्या करने पड़ेगी, पेंटिंग करने पड़ेगी, दोबारा से paint करना पड़ेगा, ठीक है, clear fading, fading के नाम से ही पता लग रहा है, fading का मतलब fade हो जाना, देखो यह diagram दिख रहा है, इसमें इस तरफ तो हमारे क्या है, light है, dark है, और इस तरफ हमारे क्या है, light हो गया, यह हमारा क्या हो गया, dark, यह हो light, तो light का मतलब कुछ time के बाद हमारे surface क्या हो जाता, fade हो जाता, यानि उसका रंग जो होगा, वो हलका हो जाता, fade up हो जाता, उसको हम क्या बोलेंगे, fading, तो यह fading basically किसके वज़े से होती है, दो चीज़ग वज़े से हो सकती है, या तो paint की क्या हो, light fastness क्या हो, पूर हो, light fastness होगी, उतनी ही late वो क्या होगा, fade होगा, और जितनी कम light fastness होगी, उतनी ही जल्दी वो क्या हो जाएगा, fade हो जाएगा, हलका पड़ जाएगा, fade का मतलब, और दूसरी चीज़ क्या होती है, choking, choking, choking के उपर surface क्या जाता, powder आ जाता, white color की, तो उससे भी मारत रंग क्या हो सकता है, fade हो सकता है, किसी भी paint का surface का, तो this can be caused by poor light fastness of pigments used or by choking, the use of chipper, और किस की वज़े से हो सकता है, अगर हमें chipper low fastness, जिनकी low fastness हो, red और yellow organic pigment की वज़े से, causes serious problem in the exterior quality surface coating, हा, तो वही है, कोई भी ऐसे हम pigment ले लेंगे, जिसकी light fastness कम होगी, जैसे ही red हो या yellow कोई भी, तो उसकी हो सकती, serious problem हो सकती, वो जल्दी क्या हो जाएगा, हमारा, fade up हो जाएगा, तो इसलिए हमें इसा हमें क्या यूज़ करना चाहिए, ऐसा paint यूज़ करना चाहिए, जिसकी light fastness हमें, क्या हो, एक तो ज्यादा हो, और choking क्या भी, कम हो उसके उपर, next है, defect forming, तो forming वही है, जो हम प इसके उपर paint लगाते थे, जो उसको stir करते थे, लाते थे, देखो, लाते थे, या sick करते थे, या application के टाइम पर, bubbles बन जाना, forming हो जाना, इस तरह की bubbles बनेगा, अलग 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 जाना, चोटी-चोटी, यह देखो, अलग अलग तरह की bubbles बन रहे हैं, इसको हम क्या बोलते थ forming, forming, में continuous bubbles बनेगा, पूरे के पूरे फिल्म के उपर, पूरी चोटे-चोटी bubble, पूरी फिल्म के अंदर बन रहे है, हँआरे थोड़ी-थोड़ी-थोड़ी-धोडी-धोडी-घोडी-धोडी-जोटी-धोडी-इसको हम क्या बोलेंगे, forming, देखो, इसम पढ़ के, देखो और विदा continuous gas phase को पूरे पूरी फिल्म के अंदर चोटे-चोटे bubbles बन जाते हैं उसको हम क्या बोलेंगे forming और forming को रिमुव करना हो तो हमने पहले ही पढ़ाए कि क्या करेंगे हम डी फॉर्मर से एड करते हैं उसके अंदर और एका बात आट इफेक्ट से हम किसकी वज़े से पेंट करते हैं किसके अप्लिकेशन करते हैं रोलर की और रोलर को अभी जल्दी-जल्दी की घुमाते हैं उसके उपर surface के उपर पर्टिक्लरली विद लेटेंग्स पेंट दर इमेडी इज़ दा एडिशन ऑफ एंटी-फोम एजेंट्स तो इसको रिमूव करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा एंटी-फोम एजेंट्स को डालना पड़ेगा जो हम पेंट बनाते हैं उस ताइम पेंड और पपडिकी तरह निकल जाना पपड़ी कि ऐसे डागराम में बहुत चैसे अदारि वाहरा ने तो उसको व्लेंगे पीलिया फ्लेकिंग ये तुमारा उसके बाद की स्टेज देज प्रेकिंग के बाद कि अ बाद की क्रेक हो जाता-पेंट और सबस्व नाष आता है पूरा ब प्रचा को तेखे अवगा कि बाहर की तरफ मुड़ना बहर की तरफ इसमें के बूलते हैं उसका में क्या बोलते हैं प्लेकिंग तेके पीलिंग इसनस्य फेस्टेशन में पाधर सिद करना किस सीजग तो प्रदर्सीट करती है पूर एडेशन के बीच में या तो पेंट और सबस्ट्रेट के बीच में या जो अलग लगतर है कि कोटिंग हम उसमें यूज गड़ते हैं उनके पीच में अच्छे तरीके से हमारा एडेशन नहीं हो पाता है तदा इफेक्ट ऑफ पूर एडेशन में नोट बी अपरेंट अंटिल सम्थिंग अकर्स तु डिस्टरब दा फिल्म हांकि यह कब तक हमें फील नहीं होता है जब तक कुछ ऐसे सीजन हो जिसकी वज़ए से मारा पेंट उपड़ना स्ट हो जाए जैसे कि या तो ज्यादा इफेक्ट परना ओजाए टिक है यह फिर उसको बार-बार हम क्या करो हो वेटिंग रहेंगे वह पेंट क्या और बार बार गिला ओर शुख रहों उसके वज़ए से क्या होता है उसकी पीलिंग ओने चाट वजाती है दा एक्षुडेशन ओफ रैजिंस एक्षुडेशन का म ठीक करना पड़ेगा और दोबारा में क्या करना पड़ेगा पेंट करना पड़ेगा मेटी इस दू कम्प्लेट रिमोवल अफ ओल पिलिंग और फ्लेकिंग पेंट एंड रिपेंटी ठीक है